स्टूरेंट्स आज इस वीडियो में हम कवर करेंगे एक्ससाइज 1.3 को इसमें हम रेटिकेंट, इंडेक्स, एक्सफ़नेंशल फॉर्म, रेटिकल फॉर्म इंसाब के बारे में पलेंगे Q1 है मेरे पास, identify, रेटिकेंट, इंडेक्स in the following सबसे पहले, what is रेटिकेंट and what is इंडेक्स? जब एक root के अंदर, value लिखी वी होती है, फर्स के लिए root के बार में value लिखी वी तो इसमें तीन चीज़े होती है, एक होता है रेटिकेंट और एक होता है इंडेक्स सवाल हमें खाले पहले है कि identify करो के रेटिकेंट की है और इंडेक्स की है रेटिकल क्या होता है? रेटिकल बोलते है इस root को यह जो root है वह आपकर Radical कहलाते है और याद रखना root के अंदर वाली value है आपके Radical कहलाते है और root के बार वाली value है आपके Index कहलाती है उमेर अच्छे से clear होगा प्रोल्बार देख लिए क्या कहाता मैंँ 250 ऎभी यह टो जो root क्योंट वाली वेल्ट जहीं वाब की इंडैक्स है इसे पर रूट के लिंदर एक्स कर 50ल है टो इसे थलोंट गड़े इन्दिक्त who उमीजेर सी इसमें जो है अच्छे सा वो क्लियर होगा कि रीडिकेंट और इंडेक्स क्या होता है आप गर डातें नेक्सट कोशिन की तरफ तो नेक्सट कोशिन है मेरा ट्रांस Pom Profile इन्टू एक्सपॉनेंचल फोन अच्छे स्टुरेंट्स एक्सपोनेंशल फोम में पावर आती है क्या आती है बिटा पावर एक्सपोनेंट बोलते हैं पावर हो जैसे मेरे पास एक नमबर है फाइफ की पावर थरी हो तो यह मेरे पास एक्सपोनेंशल फोम में मुझूद है किसमें मुझूद है एक्सपोनेंशल फोम में अगर जही के फाईफ की पावबर 3 अगर मेरे पास जिओं लिखा हुआ है Здесь main vertical form अगर नंबर के उपर पावबर math a उसल्प पिल एक उतंड इं़ एकॉनेशल फाउम है और इपे इस एफ़ार पावजा good into exponential form में इसके सवाल आपको radical form में क्या हुआ है आपको exponential form में चेज़ रहे हैं इसे पहला सवाल है में पास under root 3 upon 4 दूसरा पार्ट है में पास under root x upon y की power 5 एक और पार्ट है इसका लास्ट पार्ट गें दरा under root दो root आ रहे हैं अपर एक cube root एक square root एंडर root 4 upon 3 यार लखना बेटा root जो है वो बड़ाबर होता है 1 upon 2 की इसके बड़ाबर होता है 1 upon 2 की अगर root के बार 3 आ जाए तो बड़ाबर 1 upon 3 की रूट के बार अगर 4 आ जाए तो बड़ाबर 4 की यानि जो बार नमबर जो है इंडेक्स में लिखा होगा वो आपका डिनोमिनेटर में आगा जाएगा जो बेंड जिसे रूट के बार टैन है तो यह आपका वान अपांट टैन हो गया अब आपने करना क्या है यह रेडिकल फोम में दिया हुए आपने चेंज करना है इसको एक्सपोनेशल फोम में इसमीन आपने रूट को हटाना है और इसकी जग़ा पावर लगाना है किस तरीगे से पावर लगेगे यहाँ पर मैं पस्ता अंडर और 3आप उंड 5 यह रूट स्थी के ओपर भी ऐ पोर के ओपर भी है तो रूट हटके जो पावर आएगी वो ठरी के ओपर भी ऐगी और 4 क ओपर भी आएगे, तो मैंने क्या क्या, रूट अटा दिया, और 3 अपाउंड 4 के ओपर पावर लगा दिया, मैंने 1 अपाउंड 2, ये रेडिकल फोर्म से, इंडेक्स फोर्म से, एक्सपोनेशल फोर्म में चेंज हो गया, यहाँ पर देखते है, एक्सपाउंड वाई, की पा वाई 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 वाउंड 2, ये एक्सपोनेशल फोर्म में चेंज हो गया, अब जरह यहाँ पर देखें, यहाँ पर दो रूट आ रहे, पहले मैंने बार वाई वाई रूट को खतम किया, अटर रूट 4 अपाउंड 3 और बार थ्री आ था तो ये वाई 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 ये डालके 1 अपाउंड 2 लिख दिया, चुछ का ए स्कॉर रूट था, देन मैंने मिल्टिप्लाइ कर दिया, सिंपल 1 बंस आ, 1 एं 3 तू जा 6, यहाँ पर मिरे पास आ गया 4 अपाउंड 3 की पाउवर, 1 अपाउंड 6, ये था सिंपल सा, रेडिकल फोर्म को एक्स्पोनेशल फों में दियावा है रेडिकल फों में चेंज करना है किसमें दियावा है इसको इसमें कर लिया अब अब exponential से radical में change करना है तो यहां पुपी बस सवाल है transform the following equation radical form और पहला पार दियागा है मैं उपको 5 की पावर 3 whole power 1 upon 7 तो यहां की मुझे मुझे बजीद पार दिये 5 upon 7 की पावर 3 और whole power 5 upon 7 जान से दिखना मिला खाली क्या करना है अपनी जो बार 1 upon 7 इसको खतम करके रूट में ले आने किसमें ले आने 5 की पावर 3 एस डिसा गया खाली 1 upon 7 जो था वो किसमे चींज हो गया जब अंडर 7 का रूट बड़ाबर 1 upon 7 के तो 1 upon 7 बड़ाबर 1 upon 7 के रूट के तो मैंने क्या क्या खाली 1 upon 7 की जगा 7 का रूट लगा दिया याद रखना बेटा ये रूट में तभी चेंज हो सकता है जब इसके ओपर 1 मोजूद हो क्या मोजूद हो वन मोजूद हो अगर इसके रहाव को लोट नमबर मोजूद होगा तो ये डाइनक चींज नहीं होगा इस तरीके से होगा यहां पर नेक्स में लेखेंगे कि 5की बर्वा को पॉकाओं सेबी büyük कोई तो थीफटीन होगा ह accents है जाए अब मैने क्या सा चरका सिनिंटार्वां मॉंट होग्य। आश्रर्ट व मॅनिंटीपलाइ टी उके आ देसंतीग मैंने क्या क्या होगा अगर ते उनक्राग्यंंगक प्या किओ 15गाइब फ्रोट्धती और अंदर 5 आपाउंड 7 की पावर 15 ऐसे डिज़ावी एक और पार ने हैं सब B आपाउंड एक पाउंड पाउंड टू question है B आपाउंड A की पाउंड माइनस M आपाउंड टू same यही चीज मिने यहां पर करी तो यहां पर करी थी M1 सा M होता है तो मैंने क्या गरा B upon A M minus M को मैंने अंतर कर दिया और बाहर जोई मैंने 1 upon 2 को कर दिया क्योंकि M1 सा M ही होता है न तो मैंने M को इस तरी के से break कर दिया मुझे उपर 1 चाहिए का इसलिए मैंने ये चीज करी तो कि उपर जब तक 1 नहीं आगा यह radical form में चेंज नहीं होगा तो मैंने इसको इस तरीके से ब्रेक कर दिया देनादी क्या किया मैंने b upon a की पावर माइनस m और यह 1 upon 2 को मैंने square root में चेंज कर गया तो यह radical form में आगया उमीर है इस video में इस exercise के तीनों parts तो है आपको अच्छे से clear रहोंगे radical की पेचान हो गई radical की पेचान हो गई index की पेचान हो गई और exponential form की पेचान हो गई होगी एक और बार repeat करका एक value का root में लिखी भी है उसके अंदर भी value है उसके बाभी value है तो यह बाअधर वाधी value radical के लाएगी यह बाहर वाजी बें इंडेक्स क्यलाएगी और यह जो रूट है यह आपका क्यलाएगा Radical क्या क्यलाएगा Radical दो फूम होती है एक Exponential Form और एक Radical Form Exponential Form में Power आजाती है जैसे इसी को अगर मैं चेंज करूं तो 5 के Power वाला सब्सक्राइगा मुआ जाए पास यह मेरे पास बावर्म है और यह दोаете अरे करिक्षा यह एक Yog Sahelै। टेंक यू